आप जानते हैं कि Fast Bowlers बॉल के एक हिस्से को चमकाते हैं और दूसरे हिस्से को खुर्दरा ही रहने देते हैं इससे गेंद फेकने पर खुर्दरी सतह पर हवा का Flow turbulent हो जाता है खुर्दरी सतह पर एर प्रेशर शाइनी साइड के मुकाबले कम होता है और गेंद खुर्दरी सतह की तरफ मुड़ जाती है मगर आज कल तो फास बोलर्स रिवर्स स्विंग भी करने लगे हैं यह रिवर्स स्विंग क्या है? कैसे होता है ये? रिवर्स स्विंग में बॉल खुर्दरी सतेह की तरफ नहीं पर शाइनी साइड की तरफ स्विंग करती है। इसको एक तरह का चमतकार भी समझ सकते हैं या फिर विज्ञान से समझा भी सकते हैं। बॉल के पुराने होने पर एक ऐसा मोड आता है जब बॉल की खुर्दरी सतेह का वजन दूसरे हिस्से के मुकाबले हलका हो जाता है हाला कि एरो डैनेमिक्स के सिध्धान्त ये कहते हैं कि गेंद लो प्रेशर की तरफ यानि की खुर्दरी साइड की तरफ स्विंग करे जब बॉल का एक हिस्सा दूसरे हिस्से से बहुत भारी हो जाता है गेंद प्रेकने पर शाइणी साइड का वजन ज्यादा होने के कारण बॉल शाइणी साइड की तरफ स्विंग करती है और इसी को रिवर्स स्विंग कहते हैं इंडियन सबकॉंटिनेंट की विकेट्स पर बॉल जल्दी पुरानी होती है इसलिए यहाँ पर reverse swing ज्यादा देखने को मिलता है मगर नई gain से swing करना भी कला और विज्ञान है नई gain में दोनों हिस्से चमकते हैं और इसलिए ball को सीधे फेकने से ball किसी भी तरफ swing नहीं करेगी केंद बाज ball को swing कराने के लिए एक तरफ pressure घटा देते हैं बहुत साधारन तरीका है नई gain से swing कराने के लिए गेंद बाज ball की सीम को तिर्ची पकड़ते हैं ball के एक तरफ हवा का flow सीम से टकरा कर turbulent हो जाता है दूसरी तरफ हवा का flow smooth होता है जिस तरफ हवा turbulent होती है उधर pressure कम होता है और ball उसी तरफ मुर जाती है इन तीनों उधारनों से एक चीज तो साफ है कि तेज गेंद बाजी का हुनर सिर्फ तेज फेकना ही नहीं पर gain की सीम को सीधी रखने पर भी निरभर है gain की सीम को सीधी रखने के लिए gain बाज gain को backspin कराते हुए डालते हैं gain की backspin की वज़े से gyroscopic action काम करता है अगर gain की सीम थोड़ा सा डगबगाए तो spin की वज़े से उल्टी दिशा में टॉर्क लगता है जो सीम को सीधी रखता है ये backspin जितनी तेज होगी gain की सीम उतनी ही सीधी रहेगी और swing उतनी ही ज्यादा होगी